मध्यप्रदेश के इंदौर में क्राइम ब्रांच और महिला थाना पुलिस ने संयुक्त कार्रवाई को अंजाम दिया है। यहां एक स्पा सेंटर से देह व्यापार के कारोबार को अंजाम देने वाली विदेशी युवतियों के साथ कई युवकों को गिरफ्तार किया गया है। इंदौर अब देह व्यापार का अड्डा बनता जा रहा है और इसी कड़ी में इंदौर महिला थाना पुलिस और क्राइम ब्रांच की टीम ने High profile sex racket का पर्दाफाश किया है। ये रैकेट इंदौर के विजयनगर थाना क्षेत्र के शगुन आर्केड में मसाज पार्लर के नाम पर संचालित किया जा रहा था। बताया जा रहा है कि कई विदेशी युवतियां और लड़के स्पा सेंटर से पकड़े गए हैं। Family salon spa skin clinic के नाम पर चल रहे अनैतिक देह व्यापार पर पुलिस ने शिकंजा कसा। महिला थाना प्रभारी ज्योति शर्मा के मुताबिक कार्रवाई के दौरान गिरफ्तार किए गए युवक युवतियों से पूछताछ जारी है।
देखिए, क्राइम ब्रांच और महिला थाने का जॉइंट वेंचर है, एक साथ मिलकर एक दबिश दी है। मुखबिर से सूचना प्राप्त हुई थी कि अपना शगुन आर्केड जो बिल्डिंग है, जहाँ पूर्व में पकड़ाया जा चुका है, वहाँ पर कुछ अनैतिक देह व्यापार का कार्य संचालित किया जा रहा है। तो इस पर से दबिश महिला थाना क्राइम ब्रांच दोनों की टीम ने मिलकर दिया और वहाँ से हमने काफ़ी सारे पुरुष महिलाओं को पकड़ा है, जिसमें कुछ विदेशी महिलाएं भी हैं। अभी उनके नाम और उनका इवन निवास स्थान भी क्लियर करना बाकी है, कार्यवाही की जा रही है। आ, लड़के आठ पुरुष हैं और दस महिलाएं हैं।
ये कितने समय से चल रहा था?
कौन संचालक है मैम इसका?
ये कौन है संचालक इस का?
आ, संचालक के बारे में अभी मेरी कोई बात नहीं हो पाई है,
ये सोनू करके जो नाम आ रहा है इसमें, ये कौन?
अभी मेरे पास तो नहीं आया, आप लोगों से ही पता चला है। अभी और पूछताछ जब होगी तो आपको सारा सब कुछ क्लियर कर दिया जाएगा।
मैडम, इससे पहले भी आपने वहाँ पे कार्रवाइयाँ की है।
पहले उसी जगह एटम्स नाम से स्पा था, वहाँ पर पिछले साल इसी तरह की कार्रवाई की थी और दबिश में काफ़ी सारे महिलाओं और पुरुष को पकड़ा था।
बताया जा रहा है कि कुछ महीने पहले भी इसी स्पा सेंटर पर पुलिस ने छापेमार कार्रवाई कर कई विदेशी युवतियों को गिरफ्तार किया था। वहीं ताज़ा कार्रवाई के दौरान भी दस युवतियों और आठ युवकों को गिरफ्तार किया है, जिनमें विदेशी युवतियां भी शामिल हैं। Mradubhashi के लिए इंदौर से चंकी बाजपेयी की रिपोर्ट। वीडियो को लाइक और शेयर करें। Mradubhashi से जुड़ने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। खबरों के नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन दबाना ना भूलें।